नमस्कार, मैं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। हिमाचल प्रदेश में स्थापित और बीते निन्यानवे साल तक पंजाब के अधीन रहे शानन पावर हाउस प्रोजेक्ट को लेकर पंजाब सरकार ने केंद्रीय बिजली मंत्री को पत्र लिखकर इस प्रोजेक्ट का मालिकाना हक पंजाब को सौंपने की की मांग। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने केंद्रीय मंत्री को लिखे अपने पत्र में हिमाचल सरकार द्वारा इस प्रोजेक्ट पर दावा किए जाने को दिया दुर्भाग्यपूर्ण करार। कांगड़ा जिले के बनेर और हमीरपुर के जाहू में निर्माणाधीन पुल ढहने के मामले में सरकार ने 14 इंजीनियरों को थमा दी है चार्जशीट। इनसे पुल गिरने को लेकर मांगा है जवाब। अभी पांच से छह इंजीनियरों ने सरकार को दिया है जवाब। इसके बाद सरकार चीफ इंजीनियर की अध्यक्षता में कमेटी करेगी गठित। यह कमेटी बारीकियों से हर पहलुओं पर करेगी जांच। हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश, बाढ़ एवं भूस्खलन से आई आपदा से निपटने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा गठित आपदा राहत कोष 2023 में असम सरकार ने 10 करोड़ रुपए की सहायता राशि का किया अंशदान। असम के वन मंत्री चंद्र मोहन ने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को भेंट की इस राशि का चेक। जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण मंत्रालय ने हिमाचल सरकार को बांध सुरक्षा नियमों का सख्ती से पालन करवाने के दिए हैं निर्देश। मंत्रालय के सचिव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से निगरानी तंत्र मजबूत करने के भी दिए निर्देश। प्रदेश में बांधों से बिना सूचना दिए अधिक पानी छोड़े जाने से बीते दिनों हुआ है भारी नुकसान। मनाली के विधायक भुवनेश्वर गौड़ ने वीरवार को पतली कुहल में वॉल्वो बस को हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। बयासी दिन बाद मनाली पहुंची वॉल्वो बस। विधायक डीसी समेत कई अधिकारी बस में कुल्लू से पहुंचे मनाली। अब नियमित रूप से मनाली पहुंच सकेगी वॉल्वो बसें। उद्योगों पर बढ़ाए बिजली शुल्क को कम करने की तैयारी में हिमाचल प्रदेश सरकार कैबिनेट बैठक की मंजूरी के लिए ऊर्जा विभाग ने बनाना शुरू कर दिया प्रस्ताव। सूबे के उद्योगों पर 6 से 7 प्रतिशत तक बढ़ाई गई इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी। विधानसभा के मानसून सत्र में भाजपा विधायकों ने इसके विरोध में किया था खूब हंगामा। अब सत्र समाप्त होते ही ऊर्जा विभाग को इस बाबत प्रस्ताव बनाने के जारी हो गए हैं आदेश। शिमला शहरवासियों को नए साल पर चार अलग अलग जगह मिलेगी नई पार्किंग। अगले साल जून से पहले जनता को समर्पित कर दी जाएगी नई पार्किंग की सुविधा। मेयर सुरेंद्र चौहान ने दी जानकारी कि आईजीएमसी मेडिकल कॉलेज के पास 400 गाड़ियों को पार्क करने की बन रही है पार्किंग। हिमाचल प्रदेश विधानसभा की तर्ज पर अब सबसे पुराने नगर निगम शिमला को भी पेपरलेस करने की है योजना। इस योजना को धरातल पर उतारने के लिए मुख्यमंत्री भर चुके हैं हामी। हाल ही में विधानसभा के मानसून सत्र की कार्यवाही देखने के लिए महापौर की अगुवाई में विधानसभा पहुंचे पार्षदों के साथ इस बारे में मुख्यमंत्री की भी हुई थी चर्चा। देश की जनता को एक बार फिर द्रंग के चट्टानी नमक का चखने को मिलेगा स्वाद। हिंदुस्तान सॉल्टर्स लिमिटेड ने करीब 25 साल बाद खाने योग्य नमक का शुरू कर दिया उत्पादन। मैंगल में सौर वाष्पीकरण विधि से नमक होगा तैयार। 1980 के बाद देश में नमक के कारोबार में कई बड़ी निजी कंपनियों ने मार्केट में उतारे थे अपने प्रोडक्ट। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में रात को आसमान साफ रहने के कारण पड़ रही है ओस। परिणाम स्वरूप सुबह और शाम को अधिक महसूस हो रही है ठंड। 2-3 अक्टूबर को प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश होने की व्यक्त की गई है संभावना। प्रदेश के जनजातीय क्षेत्रों में शुरू हो चुकी है सर्दी। मौसम विभाग के अनुसार सर्दी की तरफ दस्तक दे रहा है मौसम। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.